आज की वीडियो में मैं वही बताऊंगा, मैं आज आपको तीन स्टेप प्रोसेस बताने वाला हूँ जिससे एज अ College Student आप Paid Internship ले सकते हो। कहाँ ढूंढनी है, कैसे ढूंढनी है और कैसे अप्लाई करना है जिससे हम सिलेक्ट हुए, वो सारी बातें वीडियो में बताऊंगा। So hey friends, welcome to lastmomenttuitions। मेरा नाम सुमेर सिंह राजपुरोहित है और आज के वीडियो के टॉपिक का नाम है how to get paid internship as a college student। कि सुमेर भाई यार, बाकी लोग Internship करके पैसे भी कमा रहे हैं, हम भी पैसे कमाना चाहते हैं, साथ में हम सीखना भी चाहते हैं, तो आप बताओ यार कि Internship किस तरह से ली जाए, वो भी पेड। आज की वीडियो में मैं वही बताऊंगा। मैं आज आपको तीन स्टेप प्रोसेस बताने वाला हूं जिससे एज अ College Student आप Paid Internship ले सकते हो। कहाँ ढूंढनी है, कैसे ढूंढनी है और कैसे अप्लाई करना है जिससे हम सिलेक्ट हुए, वो सारी बातें वीडियो में बताऊंगा। वीडियो के एंड होने तक सब सीख जाओगे, तो पूरा वीडियो को देखना। ये वीडियो के ना मैंने बेसिक सी लाइक टारगेट रखी है, वो है सिक्स हंड्रेड लाइक। तो यार पहले फटफट वीडियो को लाइक करो, चैनल को सब्सक्राइब नहीं है तो सब्सक्राइब करके रखो और चलो वीडियो को शुरू करते हैं। तो सबसे पहले Paid Internship अगर हम लोग को चाहिए तो पहले अपने को फंडा समझना पड़ेगा कि जो बंदा हायर कर रहा है या फिर जो फाउंडर या फिर जो भी बंदा है जो हायर कर रहा है, वो हायर किस बेसिस पे करता है और वो क्यों पैसे देगा आपको। सिंपल सी बात है। तो वो अगर आप समझ गए ना तो आप आराम से कहीं भी अप्लाई करोगे तो सही तरह से अप्लाई कर पाओगे। तो मैं वो आपको बिहाइंड द सीन आपको अभी मैं एक्सप्लेन करने वाला हूँ। समझो मैं एक कॉन्टेंट क्रिएटर हूँ, मैं एक यूट्यूबर हूँ, तो मेरा प्रोसेस कैसे काम करता है कि पहले एक बंदा रिसर्च करता है कॉन्टेंट की, ठीक है, उसके बाद मैं रिकॉर्ड करता हूँ, फिर मेरा वीडियो जाता है एडिट को, तो एक बंदा एडिट करता है, उसके बाद एक बंदा कौन है वो क्या करेगा, थंबनेल क्रिएट करेगा, और फिर एक बंदा एसईओ करके उसको अपलोड करेगा। तो मैं तो क्रिएटर हूँ, मैं वीडियो बना सकता हूँ, लेकिन मुझे एक बंदा चाहिए जो रिसर्च करे, तो यहाँ पे इंटर्न का रोल आ गया। क्लियर है। एक बंदा चाहिए जो वीडियो एडिट करे, तो यहाँ पे एडिटर का रोल आ गया। एक बंदा चाहिए जो थंबनेल बनाए, तो ग्राफिक डिजाइनर का रोल आ गया। क्लियर है, जिसको अच्छा कैनवा आता हो। और एक बंदा जो अपलोड करे तो उसको एसईओ का रोल आ गया। तो यहाँ पे रिक्वायरमेंट आ गई मुझे इंटर्न्स की। क्लियर है। तो अब जब मैं रिक्वायरमेंट डालूंगा तो मेरे को दिमाग में ये होना चाहिए कि अगर एक एडिटर है तो उसको वीडियो एडिट करने आना चाहिए और मुझे उसका काम दिखेगा तो मैं उसको एडिट करने दे दूंगा। मुझे पैसे देने को प्रॉब्लम नहीं है, लेकिन उसका काम अच्छा होना चाहिए। इतना क्लियर है। उसी तरह से जो बंदा रिसर्च है तो मेरे को ये देखना है कि इसने पहले भी किसी और के लिए रिसर्च की है या फिर मैं इसको एक दो टॉपिक दे दूँ तो क्या ये उसको सही से रिसर्च कर पाएगा। उसी तरह से अगर मैं ग्राफिक डिजाइनर थंबनेल क्रिएटर को हायर कर रहा हूँ तो मेरे को ये देखना है कि क्या उसने पहले थंबनेल बनाई है या क्या उसके पास सैम्पल्स है मुझे दिखाने के लिए। तो इतना क्लियर हो गया। तो उनके पास एक पर्टिकुलर काम होती है फाउंडर के पास, जो Internship देते हैं, हायरिंग करते हैं। आप उनकी प्रॉब्लम अगर सॉल्व कर पाए तो वो आपको पैसे देने में कभी मना नहीं करेंगे, पर आप उनकी प्रॉब्लम सॉल्व कर पा रहे हो तो। काफ़ी लोग क्या होते हैं, मुंह उठा के आ जाते हैं, मेरे को कुछ नहीं आता, मेरे को Paid Internship चाहिए। तो भाई आपको कोई Paid Internship क्यों देगा जब आपको कुछ नहीं आता? तो आप समझ रहे हो। तो आपको सीखना और आपको आपका काम दिखाना है, और वही चीज़ मैं आपको थ्री स्टेप प्रोसेस में बताऊंगा। आप किसी की प्रॉब्लम सॉल्व कर रहे हो इसीलिए वो आपको पैसे दे रहा है। आपको उनकी प्रॉब्लम सॉल्व करनी आती है तो वो आपको पैसे देने में प्रॉब्लम नहीं करेगा। इतना क्लियर हो गया? तो ये मोटा मोटा फंडा आपको जानना बहुत ज़रूरी था कि क्यों आपको Paid Internship मिलती है और कोई आपको पैसे क्यों देता है। आप भी तो किसी को फ्री में कुछ नहीं दोगे ना, मतलब अगर आप किस कोई आके बोल रहा है मेरे को पैसे दे, तो आप बोलोगे ना भाई तू मेरे लिए क्या करेगा तो मैं तेरे को पैसे दूँ। तो ये वाला माइंडसेट अपने को समझना है कि अपन सामने वाले को वैल्यू कैसे दें ताकि वो उसके अपने को पैसे दे। इतना क्लियर है। अब आ जाती है तीन स्टेप प्रोसेस है जिससे आप Paid Internship उठा सकते हो। सबसे पहला प्रोसेस और स्टेप वन है वो है कि आपके पास एक स्किल होनी चाहिए। अब ये स्किल हाई फाई स्किल नहीं होनी चाहिए कि अरे मैंने एक स्किल पे कुछ छः महीना काम किया, वैसा नहीं। आप एक आराम से कोई भी स्किल को दो से तीन हफ्ते में डेवलप कर सकते हो वैसी स्किल। आप बेसिक सी प्रोग्रामिंग कर रहे हो तो आप दो से तीन हफ्ता अगर रोज़ का दो से तीन घंटा बैठो तो आप दो प्रोजेक्ट्स बना सकते हो जो आप दिखा पाओगे यार मैंने थोड़े बहुत प्रोजेक्ट बनाए, मेरे को ज़्यादा नहीं आता लेकिन थोड़ा बहुत आता है। इतना क्लियर हो गया। उसी तरह से आप वीडियो एडिटर हो, आपने शुरुआत में वीडियो एडिटिंग शुरू की, आपने दो से तीन हफ्ता रोज़ का एक से दो घंटा अगर डाला तो आपके पास दो से तीन सैम्पल्स रहेंगे क्वालिटी वाले जो आप दिखा सकते हो कि ये ये वीडियो मैंने एडिट किया। उसी तरह से थंबनेल क्रिएटर हो, उसी तरह से एसईओ वाले हो, तो आपके पास अपना काम होना चाहिए, आपके पास स्किल होनी चाहिए जिसको आप दो से तीन हफ्ते डाल के आराम से सीख सकते हो। बहुत सारे कोर्सेज हैं, लेकिन सिर्फ कोर्सेज करके कंप्लीट करके मत बैठो, अपना काम दिखाने के लिए कुछ प्रोजेक्ट्स बनाओ, कुछ सैम्पल्स बनाओ। इतना क्लियर हो? ये हुआ स्टेप वन। क्यों पता है, जब हम हायरिंग करते हैं, अगर मैं एक वीडियो एडिटर हायर कर रहा हूँ और वो सिर्फ ये बोल रहा है कि I am very hard working, भाई वो सब ठीक है, मेरे को तेरा काम बताना, कुछ लिंक अटैच कर जिससे मैं देख पाऊँ कि अच्छा यार इसने चार लोगों ने, समझो सौ लोगों ने अप्लाई किया, चार लोगों ने वीडियो लिंक भेजी है, तो मैं चार लोगों की पहले वीडियो लिंक देख के उनका काम देखूंगा, उसमें से एक का अच्छा लगा तो मैं उसको उठा लूंगा, बाकी नाइन्टी सिक्स लोग का तो मैं पढ़ूंगा भी नहीं ना, हार्ड वर्किंग वो सब सही है, मैं अपना काम अटैच कर ब्रो। इतना क्लियर हुआ? तो आपके पास काम होना चाहिए। कोई आपको क्यों पैसे देगा जब आप उनकी वैल्यू, उनको उनकी प्रॉब्लम सॉल्व करोगे। इतना क्लियर हुआ? तो पहला स्टेप क्या है, स्किल डेवलप करो। छः महीने नहीं लगाने, तीन महीने में भी स्किल डेवलप कर सकते हो। उसके बाद आपको जब Internship मिलेगी तब भी बहुत सीखने मिलेगा, तब भी करते रहना, तभी लर्निंग एटीट्यूड होना चाहिए। लेकिन स्टेप वन क्या है, स्किल डेवलप करो। सिर्फ स्किल डेवलप करने से Internship मिल जाएगी नहीं। तो स्टेप टू क्या है, market yourself and learn to market yourself. Learn to market yourself मतलब क्या होता है कि समझो आप एक वीडियो एडिटर हो, आपने अपना अच्छे वीडियो एडिट किए हैं, तो अभी आपको उसको यूट्यूब पे डालना है, Linkedin पे डालना है और खुद को प्रमोट करना है कि मैं ये वीडियो एडिट कर रहा हूँ। अगर आप थंबनेल क्रिएटर हो तो आपको खुद को बार बार प्रमोट करना है। बहुत सारे लोग यार Linkedin पे बहुत अच्छे अच्छे थंबनेल डालते हैं, वो क्या करते हैं, जो फेमस यूट्यूबर है उनके फोटोज उठाते हैं और अपने आइडिया से कि ये थंबनेल मैं वैसे भी बना सकता हूँ, ये करके डालते हैं और उनको टैग करते हैं। भाई ऐसा अगर आप करने लग जाओ खुद को मार्केट, और अगर आपका काम में दम है तो कौन आपको Paid Internship नहीं देगा। क्लियर है? उसी तरह से अगर आप कोडर हो तो खुद के प्रोजेक्ट गिटहब पे पब्लिश करो। इतना क्लियर है? तो आप अपना काम दिखाना जानना आपको आना चाहिए सबसे पहली चीज़। तो स्टेप वन क्या है, learn to market yourself and publish your work.
फ्री में बहुत सारी जगह जब आप अपना पब्लिश कर सकते हो। मैंने चार एग्जांपल अभी दे दिए। ग्राफिक डिजाइनर हो तो Instagram पे खुद की प्रोफाइल बना सकते हो, बेहांस पे बना सकते हो। तो थोड़ी मेहनत लगेगी, लेकिन ये है step two, market yourself. Step three, reach out to people. मैंने है ना दो टाइप के लोग होते हैं भाई Internship के लिए। एक इंस-, एक इंसान जो विशफुल थिंकिंग के साथ करता है कि यार मेरे को Paid Internship चाहिए बस, उसको सिर्फ चाहिए, वो करना कुछ नहीं चाहता। और एक इंसान है जो पचास लोगों को कोल्ड ईमेल डाल चुका है, वो हर जगह अप्लाई कर चुका है और उसमें से चालीस रिजेक्शन आए तो दस लोगों से वो बात भी कर रहे हैं कि यार नेगोशिएट कर रहा है वो कि मेरे को कौन सी Internship चाहिए। तो क्या आप पचास लोगों को अप्लाई करने के लिए रेडी हो या फिर सिर्फ विश रख रहे हो कि मेरे को चाहिए? तो विश से कुछ नहीं होने वाला, मेहनत बहुत करनी पड़ेगी। तो मैं तीन जगह बताता हूँ जहाँ पे आप Internship के लिए अप्लाई कर सकते हो। सबसे पहला इंटर्नशाला। भाई यहाँ पे सब अप्लाई करते हैं तो यहाँ पे कंपटीशन थोड़ा ज़्यादा है, लेकिन अगर आप अपना काम अटैच करोगे तो आपकी, अ, सिलेक्ट होने की प्रायोरिटी बढ़ जाती है। तो अगर आपके पास अपना काम है और जो मैंने स्टेप वन में बताया कि अपना काम अटैच करो तो आपकी सिलेक्ट होने की प्रायोरिटी बहुत बढ़ जाएगी। और जब आप आंसर्स लिख रहे हो ना उधर, तो सिर्फ दोस्त लिख रहा है वैसा मत छाप दो या फिर लिखने के लिए लिखो मत। मैं खुद पढ़ता हूँ जब लोग Internship के लिए अप्लाई करते हैं तो भाई हाँ okay nice yes I want to apply, नहीं, अपनी पूरी जान डाल दो उस चीज़ों में लिखने के लिए कि यार मेरे को चाहिए। और इसके लिए आपको क्या करना है, जॉब डिस्क्रिप्शन अच्छे से पढ़ना है और अपने को बताना है कि कैसे आपकी प्रॉब्लम मैं सॉल्व कर सकता हूँ। क्यों नहीं देगा सामने वाला पैसा अगर आप सामने वाले की प्रॉब्लम नहीं प्रॉब्लम सॉल्व कर लोगे तो। इतना क्लियर है? तो इंटर्नशाला पे अप्लाई करो तो अप्लाई करने का तरीका मैंने बता दिया। उसी तरह से एंजल लिस्ट पे भी आप अप्लाई कर सकते हो जहाँ पे स्टार्टअप बहुत सारे ना Internship प्रोवाइड करते हैं, लेकिन पैसे मिलने चाहिए, मेन चीज़ इतनी क्लियर है। तो आप Linkedin पे भी अप्लाई कर सकते हो, लेकिन उसके लिए अपनी प्रोफाइल सेटअप सही से करना ताकि आप अपना काम उधर दिखा पाओ। आपको सिंपल सा क्या करना है, जॉब्स के सेक्शन में जाना है, उधर जो Internship आप अप्लाई करना चाहते हो वो सर्च करना है, एक्सपीरियंस लेवल और जॉब टाइप पे सिर्फ Internship डालना है और यहाँ पे आपको बहुत सारी Internship मिल जाएगी। जब आप उनको ईमेल करो या फिर अप्लाई करो तो जॉब डिस्क्रिप्शन अच्छे से पढ़ना और फिर उसमें जो कीवर्ड है वो देख के ये बताना कि मैं इनकी प्रॉब्लम कैसे सॉल्व कर सकता हूँ और फिर उनको सोल्यूशन देना। भाई आपके सिलेक्शन के चांसेस बहुत बढ़ जाएंगे। तो ये था पूरा complete three step process to get an paid internship. Main चीज़ ये है कि मेहनत करनी पड़ेगी, फ्री में तो नहीं मिलेगा, तो फ्री में तो कौन ही देगा अपने को पैसे भाई, कोई जुगाड़ सीक्रेट टिप्स तो नहीं है, मेहनत बहुत करनी पड़ेगी, लेकिन आपको तरीका बता दिया और ये भी बता दिया कि Paid Internship क्यों मिलती है और कौन देता है और कैसे देता है, उनके माइंड में क्या होता है। उनके माइंड में ये होता है मेरी प्रॉब्लम सॉल्व करते मैं तेरे को पैसे दे दूंगा। क्लियर है? ऐसी बहुत सारे Internship स्कैम्स भी हैं तो उनसे बच के रहो, जो लोग आपसे पैसे मांगेंगे Internship देने के लिए। मतलब Internship भी आप कर रहे हो, काम भी आप कर रहे हो और पैसे भी आप ही दे रहे हो, तो ऐसा, ऐसे स्कैम्स में बिल्कुल नहीं फंसना है। मैंने आपको जेन्युइन तरीका बताया कि किस तरह से आप Internship के लिए अप्लाई कर सकते हो। अब एक और वीडियो मैं बनाने वाला हूँ कि वेयर टू अप्लाई, मतलब कि कौन से कौन से प्लेटफॉर्म है और उसको सही तरह से कैसे अप्लाई किया जाता है। जैसे how to apply internship through LinkedIn, यार एकदम अच्छे से बताओ। ट्विटर से कैसे Internship ले सकते हैं, ट्विटर को प्लेटफॉर्म को यूज़ करके, तो वो तरीके मैं बताने वाला हूँ। तो चैनल को सब्सक्राइब करके रखो और अगर आप चाहते हो उसका वीडियो आए तो कमेंट कर दो। Thank you so much ये वीडियो देखने के लिए। ऐसे और वीडियोस बहुत सारे आने वाले हैं, तो सब्सक्राइब तो करके रख दो भाई, और अपने दोस्तों में सारे में शेयर कर दो ये वीडियो।
क्लियर है? आ, मुझे आप Linkedin पे कनेक्ट कर सकते हो कि भाई आपको यहाँ वहाँ पे अपन पोस्ट करते रहते हैं। और मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए बेस्ट ऑफ लक और लग जाओ अपनी मेहनत करने, अपनी स्किल्स डेवलप करने और ख़ुद को मार्केट करने एंड Internship करने।